जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। seema haider को कल गिरफ्तार कर लिया गया। काफ़ी सारी आगी बगाही बातें चल रही हैं। उसके साथ में seema haider के साथ में उसके पति, आ, कथित तौर पर पति सचिन को और सचिन के पिता को भी गिरफ्तार किया गया है। अवैध रूप से गलत दस्तावेज बनाकर भारत में आने, बिना वीज़ा के भारत में आने और काफ़ी सारी धोखाधड़ियों के भी आरोप seema के ऊपर लगने की पूरी संभावना है। ऐसे में सचिन के इश्क ने seema haider को ऐसे मोड़ पर अब लाकर खड़ा कर दिया है कि pakistan में भी उसकी जान को खतरा है और भारत में उसे रखा जाएगा कि नहीं, इस बात के ऊपर बड़ा सवाल खड़ा हो चुका है। दरअसल अभी फरवरी महीने में ही बेंगलुरु से एक लड़की इकरा को भी ऐसे ही पकड़ा गया था, जो कि pakistan से भागकर प्रेम के चक्कर में भारत आ गई थी। प्रेम मतलब मानसिक प्रेम, शायद जो दिल में प्रेम होता है उसके चक्कर में, लेकिन फिर उसको डिपोर्ट कर दिया गया था। और अब भारत में जिस तरीके से चीज़ें हो रही हैं, इसमें लग रहा है कि भाई seema के साथ भी शायद इकरा जैसा ही कांड होगा। seema और सचिन के मामले की जांच का जिम्मा अब यूपी एटीएस को सौंप दिया गया है। सोमवार को नोएडा में एसटीएस ने एक खुफिया ठिकाने पर ले जाकर seema, सचिन और सचिन के पिता से लंबी पूछताछ करी। दिल्ली से लगभग 50 किलोमीटर दूर भारत के नक्शे पर रबूपुरा नाम का गांव पहले से मौजूद है। बस फर्क इतना है कि हफ्ता भर पहले तक गांव में रहने वाले लोगों को छोड़ दें तो किसी ने उस गांव का नाम तक नहीं सुना था। मगर पिछले एक हफ्ते से पूरा हिंदुस्तान और pakistan में रबूपुरा गांव की सुर्खियां चल रही हैं। पीपली live जैसा माहौल बना हुआ है। गांव के तंग गलियों के बीच दो कमरों का एक छोटा सा घर है और वही घर जिसमें कि seema haider अपने प्रेमी सचिन के साथ रह रही, इसलिए ये घर इस वक्त पीपली live बना हुआ है। सुबह से लेकर रात तक दूर दूर से आई लोगों की भीड़, जिसमें कि एक बड़ी तादाद मीडिया और सोशल मीडिया के लोगों की है, वे बस किसी तरह seema और सचिन की एक झलक पाने और ख़ासतौर पर seema को अपने कैमरे में कैद करने के लिए बेताब हैं। बस इसी भीड़ ने यूपी पुलिस के कान खड़े कर दिए। जिस तरह seema लगातार मीडिया से pakistan और धर्म के बारे में खुलकर बातें कर रही है, उन्हीं की वजह से seema ने खुद अपनी जान को खतरे में डाल दिया है। लखनऊ में बैठे यूपी के अलावा एक आला अफसर के मुताबिक seema जिस तरह से धर्म परिवर्तन कर मुस्लिमों से हिंदू बनने की बातें कर रही है, उसे देखते हुए इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता कि कोई सिरफिरा भीड़ या मीडिया का चोला पहनकर seema पर जानलेवा हमला कर सकता है। वैसे मीडिया को मिली जानकारी के मुताबिक बीते शुक्रवार को सचिन और सचिन के घर वालों ने seema पर हमले की आशंका को देखते हुए स्थानीय पुलिस को इसकी जानकारी दी थी। सचिन के घर वाले इस बारे में लिखित में भी लोकल पुलिसकर्मियों को अर्जी दे सकते हैं। seema पर होने वाले किसी भी संभावित हमले की भनक लगते ही शुक्रवार से ही सचिन के घर वालों ने अपनी तरफ से एहतियात बरतनी शुरू कर दी। अब सचिन और seema से जो भी मिलने आ रहा है उससे उसके पहचान पत्र मांगे जा रहे हैं, यहाँ तक कि मीडिया से भी। हालांकि पिछले कुछ दिनों से मीडिया की ज़बरदस्त भीड़ को देखते हुए लोकल पुलिस भी घर के अंदर और बाहर मौजूद है। यूपी पुलिस सूत्रों के मुताबिक seema और सचिन के घर वालों पर लगातार उनकी नज़र है और अगर ज़रूरत पड़ी तो उन्हें सुरक्षा भी मुहैया कराई जाएगी। मीडिया को ये भी जानकारी मिली कि फिलहाल seema को pakistan वापस नहीं भेजा जाएगा, उसकी जांच चल रही है, वो अभी यहीं रहेगी। और एक बात यही पता चलती है कि भाई seema के मामले को लंबा खींचने की कोशिश होगी। अब कारण इसका मुझसे मत पूछिएगा।
धीरे धीरे फिर मीडिया भी seema की स्टोरी को छोड़कर किसी और कहानी पर लग जाएगी और इस तरह से मामला वक्त के साथ अपने आप दब जाएगा। मगर फिर सवाल उठता है कि आखिर seema का होगा क्या? तो यूपी पुलिस की माने तो seema के भविष्य का आखिरी फैसला विदेश मंत्रालय और केंद्र सरकार को ही करना है। मगर उम्मीद यही कि केंद्र सरकार भी seema को फिलहाल pakistan नहीं भेजने जा रही। इस सवाल पर कि seema अवैध रूप से भारत में दाखिल हुई है, उसके पास कोई वीज़ा भी नहीं है। यूपी पुलिस के सूत्रों ने कहा कि seema को कुछ शर्तों के साथ लॉन्ग टर्म वीज़ा दिया जा सकता है, वो इस बिना पर कि उसने एक भारतीय यानी कि सचिन से शादी करी है। तो ऐसे में अगर सचिन इस बारे में सरकार को अर्जी देता है और अपील करता है तो सचिन की पत्नी होने के नाते seema को भारत में रहने के लिए लंबी अवधि का वीज़ा मिल जाएगा। सोर्सेज की माने तो एक बार किसी को लंबी अवधि का वीज़ा मिल जाए तो फिर बाद में हालात को देखते हुए उसे आसानी से भारतीय नागरिकता दी जा सकती है। सोर्सेज का कहना है कि seema को लॉन्ग टर्म वीज़ा और फिर नागरिकता देने का मजबूत ग्राउंड भी है, और वो है seema का सचिन की पत्नी होना। मगर इसके लिए ज़रूरी है पहले दोनों की शादी को कानूनी मान्यता मिले। अगर एक बार इनकी शादी को कानूनी मान्यता मिल गई और कानून ने इनकी शादी को वैध मान लिया तो फिर भारतीय पति की हैसियत से सचिन अपनी पत्नी seema को भी भारतीय नागरिकता देने के लिए संबंधित विभाग में अर्जी डाल सकता है। हालांकि इसी साल 19 फरवरी को, जैसा कि मैंने आपको बताया, एक और पाकिस्तानी लड़की इकरा को भारत सरकार ने वापस pakistan भेज दिया था, जबकि इकरा और seema की कहानी हूबहू मिलती है। seema pubg के जरिए सचिन से मिली थी, तो वहीं इकरा ऑनलाइन लूडो गेम के जरिए यूपी के 25 साल के नौजवान मुलायम सिंह यादव से मिली थी। अब यहाँ पर एक और चीज़ समझिए, seema और सचिन पहली बार नेपाल में ही मिले थे, इकरा और मुलायम भी पहली बार नेपाल में ही मिले थे। सचिन और seema ने काठमांडू के एक मंदिर में शादी करी थी, इकरा और मुलायम ने भी काठमांडू के ही एक मंदिर में शादी करी थी। बस फर्क इतना था कि पहली मुलाकात के बाद seema वापस काठमांडू से कराची गई, जबकि इकरा काठमांडू से शादी करने के बाद मुलायम के साथ बस के रास्ते यूपी होते हुए बेंगलुरु पहुंच गई। बेंगलुरु पहुंचकर इकरा ने अपना नाम बदलवा कर रवा रख लिया था। हालांकि सितंबर 2022 में बेंगलुरु पुलिस इकरा के पाकिस्तानी होने और अवैध रूप से भारत में दाखिल होने की खबर बेंगलुरु पुलिस को लग चुकी थी, जिसके बाद जनवरी में इकरा और मुलायम को गिरफ्तार किया गया और उन्नीस फरवरी को इकरा को वाघा बॉर्डर के जरिए pakistan अथॉरिटीज़ को सौंप दिया गया। हालांकि इकरा भी यही कहती थी कि उसने मुलायम से शादी की और उसकी पत्नी है, लिहाजा उसे भारत में रहने दिया जाए, मगर ऐसा हुआ नहीं। इकरा को pakistan डिपोर्ट कर दिया गया। तो ऐसे में अब सवाल उठता है कि seema के साथ क्या होगा। देखिए, इकरा की ये पूरी कहानी यूपी पुलिस को भी पता है। मीडिया ने जब यूपी पुलिस से एक अफसर से इकरा का हवाला देकर पूछा कि अगर इकरा को मुलायम की पत्नी होने के बावजूद pakistan भेजा जा सकता है तो फिर क्या seema के साथ भी ऐसा नहीं हो सकता? इस पर आला अधिकारियों का कहना था कि इकरा की कहानी बेंगलुरु की थी, seema की कहानी यूपी की है, इसलिए ज़रूरी नहीं जो इकरा के साथ हुआ वही seema के साथ हो। seema haider के pakistan से यहाँ आने के बाद सुरक्षा एजेंसियां अलर्ट पर हो गई थी। seema haider के मामले की जांच यूपी एटीएस को सौंपी गई है। seema की सच्चाई जानने के लिए एटीएस की टीम ने ग्रेटर नोएडा पुलिस से seema और सचिन के बयान की कॉपी भी ली।
अभी तक की जांच में सामने आया है कि फैक्ट्स को सचिन और seema से पूछताछ करके वेरीफाई किया जाएगा और उसके बाद एटीएस नए सिरे से इसकी जांच शुरू करेगी। इसके लिए सोमवार को seema haider, सचिन और उसके पिता ने ग्रेटर नोएडा चौरानवे के पुलिस कमांड रूम में एटीएस ने देर तक पूछताछ भी की। seema haider पर सवाल इसलिए भी उठ रहे हैं क्योंकि उसने भारत में प्रवेश करने के तरीके काफ़ी संदिग्ध हैं। seema haider अपने चार, चार बच्चों के साथ काठमांडू के बस में सवार होकर नई दिल्ली पहुंची थी। फिर वहां से सीधा अपने प्रेमी सचिन मीणा के घर ग्रेटर नोएडा के रुपपुरा गांव आ गई थी और गुपचुप सचिन के साथ रहने लगी थी। ग्रामीणों के जरिए पुलिस को इसकी खबर लगी तो सचिन अब seema के साथ भागने लगा, मगर बल्लभगढ़ में नोएडा पुलिस के हत्थे चढ़ गया। इसके बाद पुलिस ने seema haider और सचिन को ग्रेटर नोएडा की जेवल सिविल कोर्ट में पेश किया। बता दूं कि नेपाल के रास्ते अवैध रूप से भारत आने के बाद seema सीधे ग्रेटर नोएडा में अपने प्रेमी के गांव पहुंच गई। वहां चुपचाप उसके साथ रहने लगी। हालांकि स्थानीय लोगों को जब शक हुआ और पुलिस गांव पहुंची तो दोनों वहां से फरार हो गए थे। इसके बाद ही यूपी पुलिस ने उन्हें हरियाणा के बल्लभगढ़ से पकड़ा था और कोर्ट में पेश किया था। हालांकि कोर्ट ने बाद में seema haider को सशर्त जमानत दे दी थी। कोर्ट में seema haider के वकील ने उसके बचाव में कहा था कि उसने अज्ञानता के कारण बिना वीजा के लिए देश में प्रवेश किया। इतना ही नहीं, उसके वकील ने कोर्ट में यह भी दलील दी कि seema haider के चार बच्चे हैं, उसमें कुछ की उम्र छः साल से भी कम है, ऐसे में उनकी देखभाल करने वाला कोई नहीं। वहीं seema के वकील ने कोर्ट से कहा कि उसने गलत इरादे से नहीं बल्कि अज्ञानता के कारण सिर्फ प्रेमी में पड़कर प्रेम में पड़कर बॉर्डर को पार किया है, लिहाजा उसे जमानत दे दी जाए। इस पर जज नजीम अकबर की कोर्ट ने जमानत के लिए seema haider के सामने तीन शर्तें रखी थी। पहली शर्त थी कि seema स्थानीय पुलिस अधिकारी को बिना जानकारी किए देश नहीं छोड़ सकती। दूसरी शर्त यह थी कि ये बिना जानकारी दिए अपना पता नहीं बदलेगी और अगर ऐसा करती है तो नए पते की सूचना कोर्ट को देगी। तीसरी शर्त यह थी कि वो अब भारत में कोई भी अपराध या गैरकानूनी काम नहीं करेगी। कोर्ट ने अपने फैसले में यह भी कहा था कि अगर अभियुक्त यानी कि seema haider ने इनमें से कोई भी शर्त तोड़ी तो पुलिस के पास कोर्ट में उनकी जमानत को रद्द करने की प्रक्रिया शुरू करने का विकल्प मौजूद रहेगा। उन शर्तों को मानने के बाद जूनियर डिवीजन जज नजीम अकबर ने तीस हजार रुपये के मुचलके पर सचिन, उसके पिता नेत्रपाल और seema haider को जमानत दे दी थी। आगे क्या होगा ये तो आगे की कहानी बताएगी, लेकिन फिलहाल चीज़ें काफ़ी बिगड़ती हुई दिख रही हैं seema haider के लिए। मेरे स्टूडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।